Hello my dear students and my friends, आपका JAIN SPARK EDUCATION पर स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं special transformation W is equal to Z raise to power n। तो बिना देर किए चलते हैं फिर।
आज हम पढ़ने वाले हैं special transformation W is equal to Z की पावर n, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसकी कन्फॉर्मिटी चेक करेंगे। तो कन्फॉर्मल कब होता है? When function is analytic and its derivative is non zero, ठीक है। तो ये जो देख रहे हैं आप equation number one, our polynom, our transformation W is equal to Z की पावर n, तो ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, that means it is analytic everywhere, ठीक है। सो, अब इसका डेरिवेटिव हम कैलकुलेट करते हैं d W by d Z which is equal to n into Z की पावर एन माइनस वन। तो इससे आपको समझ में आ रहा है ये z is equal to zero पे जीरो है और उसके अलावा सारे पॉइंट्स पे क्या है, ये नॉन जीरो है, ठीक है। दैट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि जो मैपिंग है, transformation है, वो कन्फॉर्मल है at all points except at z is equal to zero. Okay, अब हम जो है पोलर कोऑर्डिनेट्स में इसकी स्टडी करेंगे। मींस हम ये देखेंगे कि जो आर थीटा हमारा पॉइंट है z-plane के अंदर, वो इस transformation के करस्पॉन्डिंग w-plane में कौन से पॉइंट पे ये मैप हो रहा है, ठीक है। इसमें हम जो है वो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट की स्टडी नहीं करने वाले हैं, क्योंकि जब यहाँ पे हम सब्स्टिट्यूट करेंगे x प्लस आई वाई तो ये थोड़ा टिपिकल हो जाता है, तो सिर्फ पोलर कोऑर्डिनेट्स पे हम इसकी स्टडी करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए हमने यहाँ कंसिडर कर लिया है W is equal to R e की power I phi and Z is equal to small r e की power I theta. So ये हम सब्स्टिट्यूट करेंगे इक्वेशन नंबर वन में, तो हमें क्या मिला यहाँ से, W which is equal to R e की power I phi which is equal to Z की पावर n, R e की पावर आई थीटा की पावर n। तो यहाँ से आप कंपेयर करें हम तो कैपिटल R की वैल्यू क्या मिल जाती है, R की पावर n, और फाई क्या मिल जाएगा हमें, n टू थीटा, या फिर हम जनरल इसकी वैल्यू लिखें तो क्या होगा, n theta plus two r pi where r belongs to set of integers. इसको हमने इक्वेशन नंबर वन, टू दिया है। तो आप देखोगे यही इक्वेशन नंबर टू, जो कंसिडर करके हम क्या करेंगे, Uh, कुछ फिगर्स लेंगे, कुछ रीजन्स लेंगे z-plane, z-plane के अंदर और उसकी करस्पॉन्डिंग इमेजेस हमें देखनी है w-plane के अंदर। तो ये बार बार हम इक्वेशन नंबर टू का ही यूज करेंगे, तो आप चाहे तो इसका स्नैपशॉट ले सकते हैं, ठीक है। सो, सबसे पहले हम कंसिडर कर रहे हैं any circle with centre at origin and radius r is mapped into the circle in W plane with centre at the origin and radius r की पावर n। दैट मीन्स ये जो सर्कल है, सेंटर क्या है इसका, ओरिजिन और रेडियस आर, तो ये z-plane में है। तो अब देखते हैं कि इस transformation यानी कि W is equal to Z की पावर n, ये जो transformation है इसके करस्पॉन्डिंग जो है हमें क्या फिगर मिलेगा इन w-plane, ठीक है। तो mod z is equal to r है, यहाँ पे हमारा transformation है W is equal to Z की पावर n, तो यहाँ से हम दोनों साइड मॉड लें, mod W is equal to mod Z की पावर n, ठीक है। तो यहाँ हम सब्स्टिट्यूट कर दें z is equal to r e की पावर आई थीटा, तो आई थीटा की पावर एन, ठीक है, तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, मॉड आर की पावर एन ई की पावर एन आई थीटा, ठीक है। तो इसको आप मॉडुलस की प्रॉपर्टी से लिख सकते हो, मॉड आर की पावर एन, ठीक है, मॉड ई की पावर एन आई थीटा। तो मॉड ई की पावर एन आई थीटा हमारा वन हो जाता है, तो सिंपली आर की पावर एन बचेगा ये, है ना, क्योंकि आर पॉजिटिव है यहाँ पे मॉडुलस, तो ये सिंपली आर की पावर एन हो गया, ठीक है। तो that means mod W is equal to R की पावर एन, कैपिटल आर, ठीक है। दैट मीन्स हमें जो सर्कल है mod Z is equal to R, वो अगेन एक सर्कल पे ही मैप होगा, लेकिन उसकी रेडियस कितनी है, आर की पावर एन। तो इस तरह से आप ड्रॉ कर सकते हैं, z-plane में हमारा ये सर्कल है, ये radius R with centre origin, ठीक है, ये सर्कल आपका z-plane के अंदर, करस्पॉन्डिंग हमका जो फिगर है w-plane के अंदर वो क्या मिलेगा, ये रेडियस आपका आर की पावर एन हो जाएगा, और इसी तरीके से हमें ये सर्कल मिलेगा विद सेंटर एट ओरिजिन, ठीक है, सेंटर उसका ओरिजिन ही है और रेडियस हमारी आर की पावर एन, ठीक है। I hope you getting this one. अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं। सो, दूसरा रीजन हमने कंसिडर किया है आर ई की power I theta where theta is lies between alpha to beta. यहाँ पे आर पे कोई कंडीशन हमने नहीं दी है, थीटा जो है वो आर अल्फा से बीटा है, ये जो है मैप हो रहा है कैपिटल आर ई की power I phi where phi is lies between n alpha to n beta, ठीक है। तो मतलब थीटा की वैल्यू अल्फा से बीटा के बीच में है, तो फाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, एन अल्फा से एन बीटा। ये कैसे हो रही है, ये क्वेश्चन नंबर टू से ही हो रही है, ठीक है, क्योंकि phi equal to n theta था, ठीक है। तो एन टाइम्स मल्टीप्लाई कर दिया हमने throughout n alpha less than n into theta less than n beta. N theta हमारा फाई है तो उसको हमने फाई से लिख दिया, तो n alpha less than phi less than n beta, ठीक है। तो इसको समझने के लिए हम इसके कुछ पर्टिकुलर केसेस लेते हैं, कुछ अल्फा बीटा की वैल्यूज लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें हम ये रीजन कंसिडर कर रहे हैं, रीजन आर ई की power I theta where theta is lies between zero to pi by n in z plane, ठीक है। तो ये जो रीजन है इन z-plane मैप हो रहा है upper half of the W plane. ये कैसे हो रहा है ये अभी आगे हम देखते हैं। तो ये जो थीटा है हमारा किस किस आ, किसके बीच में लाई कर रहा है, जीरो से पाई बाई एन के बीच में लाई कर रहा है। तो अब थ्रू आउट यहाँ पे एन से मल्टीप्लाई कर, कर दें हम तो क्या मिलेगा, n into zero less than n, n into theta. N into theta को हमने फाइव लिख दिया है which is less than n into pi by n. तो क्या मिला, n into zero is zero, so zero is less than five less than pi. That means theta हमारा इनके बीच में लाई कर रहा है, तो फाइव किन के बीच में लाई करेगा, जीरो से पाई के बीच में। तो यहाँ हम देखें, सो ये z-plane का फिगर है, थीटा इज इक्वल टू जीरो की ये रे है, ठीक है, और ये theta is equal to pi by n की रे है, ठीक है, और इनके बीच का रीजन, तो ये सेक्टोरियल एरिया हमें मिलेगा इन z-plane, ठीक है। तो करस्पॉन्डिंग जो w-plane में हमें मिलने वाला है वो फाई क्या है, जीरो से पाई के बीच में, तो phi is equal to zero की लाइन ये है आप, and phi is equal to pi की लाइन ये है, ठीक है। और फाई जो है वो जीरो से पाई के बीच में लाई कर रहा है, तो upper half of the W plane में मैप हो रहा है, ठीक है। हम देखेंगे यहाँ पे आर ई की पावर आई थीटा था, ठीक है, तो वो हमारा मैप कर रहा था कैपिटल आर ई की पावर आई फाइव पे, ठीक है। तो थीटा तो हमारा क्या है, जीरो से पाई बाई एन के बीच में है और यहाँ फाई हमारा जीरो से पाई के बीच में है, और आर, कैपिटल आर और स्मॉल आर के बीच में ये रिलेशन है R is equal to R की पावर एन, ठीक है। तो रेडियस तो इस रिलेशन से आपका हो जाएगा। तो आपको समझ में आया जो ये z-plane का सेक्टोरियल एरिया था जो कि इन दोनों रे के बीच में है, वो किस पे मैप हो रहा है, upper half of the W plane पे मैप हो रहा है, ठीक है। सो, इस, नेक्स्ट हम एक और पर्टिकुलर केस कंसिडर करते हैं। The region R e की power I theta where theta is lies between 0 to 2 pi by n in z plane mapped into the entire W plane, ठीक है। यानी कि ये जो रीजन है आपका वो z-plane का रीजन है और इसके corresponding W is equal to Z, Z की पावर n transformation के करस्पॉन्डिंग हमें क्या मिलेगा, एंटायर W plane, ठीक है। तो वही थीटा पे हम कंडीशन से हमारे पास गिवन है, तो 0 से 2 पाई बाई एन के बीच में है, थ्रू आउट एन से मल्टीप्लाई किया तो फाई की जो रेंज है हमें क्या मिल जाएगी, 0 से 2 पाई, ठीक है। तो दैट मीन z-plane का फिगर हम ड्रॉ करें तो क्या मिलेगा, ये थीटा इज इक्वल टू 0 की लाइन है, ये theta is equal to 2 pi by N की रे है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का जो पूरा सेक्टोरियल एरिया है वो हमें z-plane में मिल रहा है, ठीक है। तो करस्पॉन्डिंग जो w-plane का आपका फिगर है वो क्या है, फाई जो है 0 से 2 पाई के बीच में, तो phi is equal to 0, 2 pi पूरा आपका ये हो जाता है, यानी कि एंटायर w-plane पे आपका ये मैप हो रहा है, ये जो z-plane का रीजन है वो this map to this entire W plane, okay. तो अब इसका एक एग्जाम्पल भी हम लेते हैं। सो क्वेश्चन हमने कंसिडर किया है, describe the region on to which the sector R is less than A where theta is lies between 0 to pi by 4 is mapped by W is equal to Z cube, ठीक है। तो ये z-plane का रीजन हमें गिवन है, transformation हमें गिवन है W is equal to Z cube. अभी हमने स्टडी किया W is equal to Z की पावर n, तो n की वैल्यू कितनी गिवन है हमें 3, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि r थीटा कहाँ मैप हो रहा है, ठीक है। सो W हमने कंसिडर कर लिया R e की पावर आई फाइव और Z हमारा R की पावर, R e की पावर आई थीटा है, तो वो सब्स्टिट्यूट करके cube, so which is equal to R cube into e की पावर थ्री आई थीटा। तो दोनों साइड कंपेयर करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, R is equal to R cube and phi is equal to three theta. या आप डायरेक्टली वहां से भी लिख सकते हैं क्योंकि वहां क्या था, R is equal to R की power n and phi is equal to n theta, तो वहां से 3 हमने यहाँ सब्स्टिट्यूट कर दिया। अब देखो हमारा रीजन है R is less than A, R पे कंडीशंस गिवन है R is less than A, तो यहाँ कैपिटल आर क्या है आर क्यूब, तो दोनों साइड हम क्यूब ले लें इसका, तो क्या हो जाएगा R is equal to R cube which is less than A cube, यानी कि आर हमारा होगा लेस देन ए क्यूब। अब थीटा हमारा क्या गिवन है 0 से पाई बाई 4, दिस इंप्लाइज, अब हमने क्या किया इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, तो 3 into 0 less than 3 into theta which is phi less than 3 into pi by 4, that means जो फाई है उसकी रेंज हमारी क्या आ गई, 0 is less than phi less than equal to 3 pi by 4, ठीक है। सो अब सबसे पहले z-plane का फिगर हम ड्रॉ करते हैं यहाँ पे। So A R is less than A, तो ये रेडियस हमें ए से छोटा गिवन है, तो 0 से ए तक हमने ये ले लिया, तो ये जो सर्कल है ये मिलेगा, ठीक है। तो इतना सा पार्ट हमने इसलिए लिया है क्योंकि एंगल हमें क्या गिवन है पाई बाई 4, यानी कि जो थीटा है हमारा 0 से पाई बाई 4, तो थीटा इज इक्वल टू 0 की लाइन है आपकी और theta is equal to pi by 4 की रे है, ठीक है।
तो इसीलिए हमने ये सर्कल का इतना सा पार्ट यहाँ पे कंसिडर किया। तो ये जो शेडेड रीजन है वो हमारा z-plane का फिगर, अ, रीजन आपको गिवन है, ठीक है। ध्यान से इसको समझिए, r is less than a, तो जीरो से a तक हमने यहाँ ये, ये रेडियस का लिया है, theta is equal to zero की line, theta is equal to pi by four की लाइन, तो इतना सा सर्कल का पार्ट, ये पूरा इनसाइड शेडेड रीजन जो है वो z-plane में गिवन है। करस्पॉन्डिंग जो फिगर है w-plane का, तो अब रेडियस यहाँ पे ए क्यूब, ठीक है, तो ये ए क्यूब हमने ले लिया और एंगल पाई बाई फोर से थ्री पाई बाई फोर तक पहुंच रहा है, तो थ्री पाई बाई फोर की ये आपकी लाइन है, ठीक है। तो ये सर्कल आपका बनेगा विद, uh, रेडियस ए क्यूब, ठीक है, लेकिन पूरा इसका इनसाइड रीजन आएगा क्योंकि इनसाइड रीजन आपको देखना है इसका। तो ये जो शेडेड रीजन है वो w-plane में आपका z-plane का इमेज आपको मिल रहा है। So I hope you getting this one.
So आज देखा ये हमने W is equal to Z raised to power spatial transformation. तो इसमें हमने स्टडी किया कुछ रीजंस इन z-plane और इसकी corresponding images in w plane. So I hope आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज उसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको कोई क्वेरी है तो प्लीज कमेंट करके पूछिए, और जिसने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।